दोस्तों, आखिरकार अमेरिका की तरफ से भारत को धमकाना अब अमेरिका के ऊपर ही महंगा पड़ता हुआ नजर आ रहा है। वहीं दूसरी तरफ वियतनाम अब लगभग पूरी तरीके से भारत के अंदर घुस चुका है, जिसका सीधा असर अमेरिकी अर्थव्यवस्था पर आपको नजर आएगा। असल में भारत अपने जिस बड़े इंपोर्ट को लेकर के पूरी दुनिया में फेमस है, अब भारत को उसे इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ताइवान के बाद वियतनाम वो देश बन चुका है जो भारत की निर्भरता अब चीन से लगभग पूरी तरीके से खत्म करने की तैयारी में है। फिलहाल पूरी डेवलपमेंट क्या है आज के इस वीडियो में जानते हैं। बस हमें सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, आज ही खबर सामने निकल के आई है कि वियतनाम की सबसे बड़ी और दुनिया की टॉप फाइव सबसे बड़ी ईवी कंपनीज की लिस्ट में शामिल कंपनी VinFast भारत के अंदर करीब एक बिलियन यूएस डॉलर की इन्वेस्टमेंट कर रही है और इस इन्वेस्टमेंट से कंपनी भारत के अंदर एक EV battery plant को सेटअप करेगी, जिसका सीधा इंपैक्ट पड़ेगा भारत के इंपोर्ट्स पर और भारत की डोमेस्टिक मार्केट के ऊपर। अगर सबसे पहले बात की जाए भारत के इंपोर्ट्स की, तो भारत के अंदर ज्यादातर जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं, इनके अंदर चाइनीज मेड बैटरीज का इस्तेमाल किया जाता है। और ऐसे में हमने कई बार ये भी देखा है कि भारत में चाइनीज घटिया क्वालिटी की वजह से बड़ी दुर्घटनाएं भी हुई हैं। वहीं दूसरी तरफ ताइवान की ईवी कंपनी VinFast की होने वाले इस इन्वेस्टमेंट से भारत के अंदर तमिलनाडु में एक नए प्लांट को सेटअप किया जाएगा, जहां पर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए ही बैटरीज को तैयार किया जाएगा। और इनिशियली यहां पर प्रोडक्शन बहुत जल्दी शुरू किया जाएगा, क्योंकि यहां पर मैन्युफैक्चरिंग नहीं होगी, सिर्फ पहले असेंबलिंग शुरू की जाएगी। उसके बाद भारत के डोमेस्टिक मार्केट के एनालाइज करते हुए, इसके अलावा भारत से किस कंट्रीज में हम डायरेक्टली एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ये सारा डेटा एनालाइज करने के बाद VinFast भारत के अंदर अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी या फिर कहें मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी इंक्रीज करेगी। VinFast, जैसा कि हमने बताया कि दुनिया की टॉप फाइव इलेक्ट्रिक व्हीकल्स कंपनीज की लिस्ट में शामिल की जाती है। सबसे पहले टेस्ला, उसके बाद टोयोटा और तीसरे पे VinFast का नाम गिना जाता है। चार सौ एकड़ में लगने वाली इस फैसिलिटी से टेस्ला को बहुत बड़ी चुनौती मिलने वाली है, क्योंकि टेस्ला एक लंबे वक्त से भारत के अंदर आने का प्रयास कर रही है, लेकिन बहुत सारी ड्यूटीज की वजह से टेस्ला भारत के अंदर अपने व्हीकल्स इंपोर्ट नहीं करा पा रही है। इसके अलावा प्रोडक्शन भी शुरू नहीं कर पा रही है। और कई बार टेस्ला की तरफ से बैकएंड पर भारत से बातचीत भी की गई कि भारत जो हंड्रेड परसेंट ड्यूटी चार्ज करता है टेस्ला के व्हीकल्स को भारत के अंदर इंपोर्ट कराने के लिए, उसमें करीब चालीस परसेंट की ड्यूटी ली जाए। लेकिन भारत सरकार ने डायरेक्टली टेस्ला के इस बात को रिजेक्ट कर दिया, बिकॉज भारत के अंदर जो भी डोमेस्टिक कंपनीज हैं वो इससे पूरी तरीके से बर्बाद हो सकती हैं। अभी आप भारत के अंदर नोटिस करेंगे तो भारत में ऑन एन एवरेज दस लाख से इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की शुरुआत हो जाती है और लीडिंग कंपनी है टाटा मोटर्स। अगर टेस्ला जैसे प्लेयर्स भारत के अंदर आएंगे और बहुत ही लो प्राइस पर डोमेस्टिकली कार्स अवेलेबल कराएंगे तो इससे डोमेस्टिक मार्केट को बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ने वाला है। फिलहाल VinFast का टारगेट है कि भारत के अंदर से करीब करीब पचास हजार यूनिट्स का प्रोडक्शन शुरू किया जाएगा इन फर्स्ट ईयर, और बैटरीज के साथ साथ VinFast इन फ्यूचर भारत से कार्स भी प्रोड्यूस करने वाली है। बाकी आप हमें यहाँ तक सुन चुके हैं तो कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखिएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।